हेलो, नमस्कार, kadians cooking में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर के आई हूँ बहुत ही यूज़फुल और कमाल के किचन के टिप्स। तो चलिए बढ़ते हैं सबसे पहले टिप की तरफ। अगर आप दलिया बनाना चाहते हैं तो ये वाला टिप आपके ज़रूर से काम आएगा। घर पे किस तरीके से हम मिक्सी के जार में ही दलिया बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने गेहूं को पहले अच्छे से धो करके धूप में सुखा लिया था और सूखे हुए गेहूं को मैंने एक एयर टाइट डब्बे में डाल करके स्टोर करके रखा हुआ है। जब भी मेरा दलिया ख़त्म हो जाता है तुरंत ही मैं मिक्सी के जार में थोड़ा-थोड़ा ये डाल करके पीस लेती हूँ और एयर टाइट डब्बे में ही इनको स्टोर करके रख लेती हूँ। तो ये टिप मेरे लिए काफ़ी यूज़फुल है, इसीलिए मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, गेहूँ को आप मिक्सी के जार में डाल लीजिए। जो छोटे वाला जार होता है जिसमें हम मसाले वगैरह पीसते हैं या चटनी वगैरह तैयार करते हैं, उस वाले जार में डाल करके कुछ सेकंड के लिए ही चलाना है। आपको ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है। जैसा दलिया मार्केट में मिलता है ग्रेनी सा, दानेदार सा, उसी तरीके से आपको ये पीस लेना है और फिर आप इसको एयरटाइट डब्बे में डाल करके स्टोर करके रख सकते हैं और ये महीनों तक ख़राब नहीं होता है। तो मैं इसी तरीके से घर पे दलिया बना लेती हूँ और आगे मैं आपको बताऊँगी किस तरीके से इस दलिए का आप ज़बरदस्त खिचड़ी भी बना सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अभी सेकंड टिप की तरफ, जो कि है इसी दलिए से बनने वाली बहुत ही टेस्टी वाली खिचड़ी। तो इसके लिए हाफ़ कप मैंने मिक्स दाल ली है, हाफ़ कप राइस लिया है। इन दोनों को अच्छे से धो लेंगे। दलिया मैं बाद में डालूंगी क्योंकि वो मैंने धो करके ही रखा हुआ था, तो उसे मुझे धोने की ज़रूरत नहीं है। तो इन दोनों को अच्छे से दो तीन बार वॉश कर लिया। उसके बाद में अभी सेम क्वांटिटी में ही मैं दलिया डाल रही हूँ। सो लगभग पंद्रह से बीस मिनट हम इसे भिगो करके रख देंगे। तो तो जिस कप से आपने दाल चावल और दलिया लिया उसी से हम पानी डाल करके इसमें भिगो करके रख देंगे, ताकि जब हम इसका दलिया या खिचड़ी बनाएं तो फटाफट ही बन जाए और बहुत ही सॉफ्ट और आराम से ये मैश भी हो जाता है। बहुत ही अच्छा स्मूथ उसका टेक्सचर भी आता है। तो कुकर में हमने डाल दिया है एक चम्मच घी और थोड़ा सा जब घी गर्म हो जाए तब हम इसमें ज़ीरा डाल देंगे और हल्दी भी डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर हींग का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर लहसुन या फिर मसाला खिचड़ी बनाना चाहते हैं तो प्याज, टमाटर और सब्जियों को भी डाल करके आप तैयार कर सकते हैं। मैं एकदम सिंपल प्लेन खिचड़ी बना रही हूँ जो आप बच्चों को और बड़ों को सभी को दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है। जब भी कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हो तब ये बना करके आप एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही न्यूट्रिशियस। तो इसके लिए मैंने इसमें डाल दिया है नमक और थोड़ी सी काली मिर्च और बस मिक्स कर लेंगे। और पानी आपको साढ़े तीन गुना डाल देना है जितने भी आपने दाल चावल और दलिया मिक्स करके लिया है। अब ढक्कन लगा करके मीडियम हीट पे दो सीटी आने तक आप इसे पकाएं और उसके बाद में गैस का फ्लेम बंद कर दें। तो ये आप देख सकते हैं खिचड़ी आपकी तैयार है। तो अब मैं इसे मिक्स करके दिखाती हूँ। तो इसका टेक्सचर भी बहुत ही ज़बरदस्त आया है। सभी दालें डाली है मैंने, तो ये दालों का भी बहुत ही अच्छा प्रोटीन वाला हमारा खाना तैयार हो गया। वन पॉट मील है। इसे आप चाहें तो सुबह, दोपहर या रात किसी भी टाइम पे बना सकते हैं। बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत ही अच्छी लगती है।
अब जो थर्ड वाला टिप है दोस्तों, अगर आप काले चने भिगो करके उसके स्प्राउट्स बनाना चाहते हैं या किसी भी ग्रेन का आप स्प्राउट बनाना चाहते हैं तो ये वाला टिप आपके ज़रूर से काम आएगा। तो चनों को मैंने रात में भिगो करके रख दिया था ओवरनाइट अभी अच्छे से फूल चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। पानी को मैंने अभी निकाल दिया है और उसके बाद में हम इसे एक ट्रिक के साथ में स्प्राउट करेंगे जिसे बहुत ही ईज़िली स्प्राउट हो जाता है और बहुत ही क्विकली स्प्राउट अच्छे से तैयार हो जाते हैं। तो ये एक दो बारी मैंने वॉश कर लिया है और इसके बाद में आपको इसे एक हॉट केस में डाल देना है। तो यही वो ट्रिक है जिससे आपके चने के स्प्राउट्स बहुत ही क्विकली और बहुत ही झटपट और अच्छे से स्प्राउट हो जाएंगे। तो इस तरीके से कैसरोल में रखने से ये बहुत जल्दी इनमें गर्माहट होने की वजह से स्प्राउट्स निकल आते हैं, अंकुर निकल आते हैं। तो किचन के किसी कॉर्नर में जहाँ पे गर्म जगह है या जहाँ पे धूप नहीं आती है उस जगह पे आपको रख देना है। गर्म जगह का मतलब ये नहीं है कि आपको धूप में रखना है, अगर आप धूप में रख देंगे तो ये ख़राब हो जाता है। तो किचन के किसी डार्क प्लेस में आपको इसे रख देना है। और ये आप देख सकते हैं लगभग 18 घंटे के बाद में ये बहुत ही अच्छे से स्प्राउट हो चुका है। तो मैं अभी इसे निकाल करके एयर टाइट डब्बे में स्टोर करके फ्रिज में रखूँगी और फिर दो से तीन दिन तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं अपनी अलग अलग रेसिपीज़ में, या फिर इनको आप फ्राई करके भी खा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी होते हैं। अंकुरित खाना वैसे भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो इस तरीके से आप स्प्राउट्स को फटाफट ही तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए ये हो गया तैयार और इसे आप अपने उपमा में, पोहा में या किसी भी हेल्दी रेसिपी में या फिर ऐसे ही आप इनको तड़का लगा करके भी सॉफ्ट करके खा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। और तो मैं ये इसे उपमा में आज फ्राई करके डाल करके खाने वाली हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। अगर किसी को अंकुरित चने या फिर अंकुरित अनाज पसंद नहीं है तो इस तरीके से खा सकते हैं और इससे बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट भी आता है। साथ ही साथ आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये आपने अंकुरित चीज़ें इसमें डाली हैं, तो हेल्दी भी बहुत ही होती हैं। अब बढ़ते हैं फोर्थ टिप की तरफ। दोस्तों अगर आप बैंगन का भरता बनाने जा रहे हैं तो ये वाली टिप आपके ज़रूर से काम आएगी। एक इस तरह का स्टील रैक आपको मिल जाएगा बर्तन की दुकान पे, वो ख़रीद करके रख लीजिए। एक ही स्टैंड पे आप दो या तीन जितने भी बैंगन आ रहे हैं आराम से आप इनको डाल करके भून सकते हैं। एक तो आपका समय भी बचेगा, बार बार भूनने के लिए खड़े रहने की ज़रूरत भी कम पड़ेगी, मेहनत कम लगेगी और फ्यूल भी आपका बच जाएगा। तो एक ही आँच पे आप दो बैंगन को आराम से भून सकते हैं। तो ये वाला टिप मेरे लिए बहुत ही यूज़फुल है। ये वाला जो स्टैंड आता है वो मेरे लिए बहुत काम आता है, तो इसलिए मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। और साथ ही आप इस पर बहुत सारी अलग अलग चटनी बनाने के लिए भी अगर चीज़ों को भूनते हैं तो ये स्टैंड बहुत काम आता है। तो ये देखिए बैंगन बहुत ही अच्छे से भून जाते हैं। अब जो अगला टिप है दोस्तों वो है इस तरीके का मैशर भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है हमारे किचन में।
तो ये इस तरीके के लकड़ी के या स्टील के कोई भी हो तो आप दाल वगैरह को मैश कर सकते हैं। अगर आप दाल मखनी बना रहे हैं तो भी आप दाल मखनी को थोड़ा सा मैश कर सकते हैं। राजमा या फिर छोले थोड़ा सा मैश करने से एक तो ग्रेवी भी ठीक हो जाती है और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। और साथ ही अगर आप बैंगन वगैरह भून रहे हैं भरते के लिए तो उसे भी आप मैश करके फिर आप इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं। आलू के पराठे वगैरह बनाने हैं या आलू की कोई ऐसी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनानी है जिसके लिए आपको आलू को मैश करना है तो हाथों से मैश करने की बजाय इस तरीके के पोटैटो मैशर वगैरह भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगला वाला टिप की तरफ। तो दोस्तों, अगर आपकी दाल मखनी इस तरह से ग्रे कलर की बनती है तो ये वाला ट्रिक आपके ज़रूर काम आएगा ताकि आपकी जो दाल मखनी है एकदम लाल रंग की बने। तो इसके लिए आपको भीगी हुई दाल को उबालने से पहले अच्छे से धोना है। उसे अच्छे से धो लीजिए, कम से कम तीन से चार बारी इस तरीके से मसलते हुए अगर आप धोएंगे तो आप देख सकते हैं पानी कितना डार्क हो चुका है, काला हो चुका है। और इस पानी को चेंज करते हुए आप दो से तीन बारी इस दाल को धो लीजिए। फिर आप देखेंगे जब आप इसे तड़का लगाएंगे तो आपकी जो दाल मखनी का कलर आएगा वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो जैसे होटल या रेस्टोरेंट वगैरह में बनती है वैसे ही आपकी दाल मखनी तैयार हो जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं दो तीन बारी धोने के बाद इसका जो जितना भी कालापन इस साबुत उड़द की दाल पर वो सारा निकल चुका है। अब ये अच्छे से साफ़ हो चुकी है और आप देख सकते हैं अब ये बिल्कुल भी काली नहीं है। बस अब अब इसे हम उबाल लेंगे और इसके तड़के में छौंक लगा लेंगे। और छौंक लगाने से पहले ये वाले जो मैंने बताए थे मैशर वो बहुत काम आते हैं, तो दाल मखनी को इससे मैश ज़रूर से कर लीजिएगा। दाल मखनी का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही होगी। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये देखिए इस तरीके से ये जो दाने से अलग-अलग रह जाते हैं, इनको अच्छा सा बाइंडिंग टेक्सचर देने के लिए, अच्छी ग्रेवी थिक आने के लिए हम इसको थोड़ा सा मैश कर देंगे। मैश करने से अच्छे से दाल मखनी की ये जो दाल है ये घुट जाती है, अच्छे से ग्रेवी थिक आती है। ये देखिए अब ये दाने दाने अलग-अलग नहीं है और बहुत ही अच्छी कंसिस्टेंसी है। बस अब हम इसे तड़का लगाएंगे और फिर सर्व करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं तड़के में मिक्स करने के बाद में इसका कलर बहुत ही अच्छा आने वाला है और ये बिल्कुल भी डार्क नहीं बनेगी। तो ये आप देख सकते हैं कलर ज़बरदस्त आया, जैसे आप होटल या रेस्टोरेंट में खाते हैं उसी तरीके से कलर आएगा। और अगर आप नहीं धोते हैं दाल को अच्छे से तो कलर इस तरीके का आएगा, टेस्ट तो सेम ही रहने वाला है लेकिन कलर डार्क आता है। अब बढ़ते हैं अगले और लास्ट टिप की तरफ। बहुत ही टेस्टी प्याज के स्टफिंग वाले करेले की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो दो प्याज मैंने यहाँ पर चॉप करके रख लिए। मसालों में सूखा धनिया, हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा अमचूर का पाउडर और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और इसमें मैं डाल रही हूँ अभी नमक और सौंठ का पाउडर यानी अदरक का पाउडर।
थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर और सौंफ हम इसमें डाल देंगे और बस इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमारी ये प्याज की स्टफिंग हो जाएगी तैयार। उसके बाद में हम करेले को भी देख लेते हैं किस तरीके से हमें तैयार करके रखना है। तो ये देखिए हाथ से अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो करेले को मैंने छील लिया है, यहाँ पे मैंने दस करेले लिए हैं। छीलने के बाद में अंदर जो बीज होते हैं उन्हें हमें चम्मच से निकाल देना है या चाकू की मदद से भी आप निकाल सकते हैं और फिर ये स्टफिंग हम भर देंगे। यहाँ धागा ले लिया है और दो तीन बार इस तरीके से लपेटें और तोड़ लें और ताकि ये जो स्टफिंग है वो बाहर ना निकले और अच्छे से ये बंद हो जाएँ। फिर हम इनको ऑयल में फ्राई कर लेंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत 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 टेस्टी रेसिपी है, आपको ट्राई ज़रूर से करनी चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से धागे से हम इसे बीच में बाँध लेंगे। तो लगभग दो तीन बारी आप इस तरीके से रोल करके फिर धागे को तोड़ लीजिए, आपको गांठ बांधने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और बस बहुत ही टेस्टी, क्विक वाली, हेल्दी वाली, बहुत ही ज़बरदस्त वाली रेसिपी है। और इसे हम तड़का लगाएंगे सरसों के तेल में, क्योंकि सरसों के तेल में ये करेले की सब्ज़ी बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। मेरे चैनल पे एक और मसाला करेले की रेसिपी मैंने शेयर कर रखी है, वो भी बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। तो अगर आप देखना चाहेंगे तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। अब मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल डाल करके गरम कर लिया है। तो एक चम्मच जो दाल वाला चम्मच होता है वो मैं लगभग अंदाजे से उतना आपको तेल डाल देना है। अच्छे से गर्म करें, जो थोड़ी बहुत स्टफिंग बच जाए वो भी आप इसमें डाल दीजिए। अब करेले जो हमने इस कढ़ाई में डाल दिए हैं उनको एक मिनट तक हाई हीट पे लगातार इस तरीके से चलाते हुए आपको थोड़ा सा भून लेना है। तो तेज़ आंच पे एक मिनट इस तरीके से उलट पलट करते हुए ताकि सभी साइड्स तेल जो है वो लग जाए। उसके बाद में हम इसे ढक देंगे और गैस का फ्लेम एकदम कम कर देंगे। कम आंच पे अब हम इसे पकाने के लिए रख देंगे और बीच बीच में आपको ये हर दो मिनट के बाद में ऐसे इसके साइड्स को पलट लेना है। तो लगभग सात से आठ मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इस सब्ज़ी को तैयार होने में। और ये आप देख सकते हैं इनके साइड्स को पलटना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये जल जाएंगे एक ही साइड से अगर ये रहेंगे काफ़ी देर तक। और ये बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये वीडियो आप लोगों को अच्छी ज़रूर से लगी है। वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी या यूज़फुल लगी है तो दोस्तों को शेयर ज़रूर से कीजिएगा, अपने फैमिली में भी, ताकि ये कुछ useful tips उनके भी काम आ सकें, उनका भी किचन का काम आसान और बेहतर बन सके। और ये वाली जो सब्ज़ी की रेसिपी है इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ये एकदम पार्टी स्टाइल की सब्ज़ी बनती है। तो ये आप देख सकते हैं अच्छे से ये सॉफ्ट हो चुके हैं। तो आप चम्मच से कट करके देख सकते हैं या चाकू इस तरीके से अगर आप डालेंगे तो स्मूथली अंदर चाकू चला जाएगा। तो करेले एकदम तैयार, बस इसे अब हम सर्व करते हैं गर्मा गर्म पराठे, पूरी रोटी के साथ बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। अब मैं आपको एक कट करके दिखाती हूँ, ये आप देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त बने हैं। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आप अपने लाइक के ज़रिए मुझे मोटिवेट करते हैं ताकि मैं इस तरह की ज़बरदस्त वीडियोस आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लेकर के आती रहूँ।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाल रंग में सब्सक्राइब का बटन है, ज़रूर से दबा दीजिएगा ताकि आगे की सभी वीडियोस की अपडेट्स आपके फ़ोन पे सबसे पहले पहुँचे। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की वीडियो में आपको सबसे अच्छा और बेस्ट वाला टिप कौन सा लगा। अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। Thank you for watching, stay connected.